Hello, what's up guys? My name is Vinod Bahadur Thapa and today in this video we will see how to update the documents using Mongoose in Hindi. तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। सबसे पहले गाइस आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करना चाहूंगा और MongoDB tutorial in Hindi in 2020 के ऊपर। गाइस ऑलरेडी बहुत सारे ऑसम वीडियोस अपलोड कर चुका हूं, आपको जब भी फ्री टाइम मिले जरूर चेकआउट कीजिए क्योंकि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ऑलराइट गाइस, तो देखिए आज मेरा एटीन्थ वीडियो होने जा रहा है ऑन MongoDB tutorial के ऊपर, जहां हम Mongoose को देख रहे हो, राइट। एंड अभी तक हमने बेसिकली क्रड ऑपरेशन में बहुत कुछ समझ लिया, लाइक इंसर्ट कैसे करना है, रीड कैसे करना है। एंड रीड में गाइस हमने और एडवांस क्वेरी देखा जहां पे अब हम you know logical operation use कर सकते हैं, कंपेरिजन ऑपरेटर यूज कर सकते हैं। हमने सॉर्टिंग देखा, हमने काउंटिंग देखा। गाइस अब बारी आ चुकी है अपडेट की। अब हमें अगर अपने डॉक्यूमेंट्स को अपडेट करना हो, लाइक ये जितने भी आप you know documents देख सकते हो हमारे MongoDB database के अंदर, तो अब उसको मुझे अपडेट करना है, ठीक है। सो वो अपडेट हम कैसे परफॉर्म कर सकते हैं वो आज हम देखने वाले। सो देखिए गाइस it's super easy, ठीक है। आप देख सकते हो मेरे पास ये कुछ डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे रखे हुए एंड मैं अगर आपको दिखाऊं सो ये देख सकते हो गाइस, मैं इसको जूम तो कर नहीं सकता, लेकिन मैं गाइस एडिट में इसको जूम दिखा दूंगा। आप देख सकते हो ये जो एक डॉक्यूमेंट है मेरा गाइस, इसका नाम है JavaScript, ठीक है, जिसका जो कोर्स का टाइप है वो है फ्रंट एंड। अगर आप देखोगे गाइस मेरे हर एक कोर्स का जो नाम है वो बेसिकली पास्कल कन्वेंशन है। It means कि जो फर्स्ट लेटर है वो तो कैपिटल है ही है, उसके साथ जो सेकेंड वर्ड स्टार्ट हो रहा है राइट वो भी कैपिटल लेटर में। बट मेरे केस में ये जो JavaScript है कंप्लीटली एकदम स्मॉल लेटर में, जे is small, मुझे उसको कैपिटल करना है। सिर्फ और सिर्फ इस डॉक्यूमेंट में मुझे ये जो नेम है उसमें ये जो जे लिखा है उसको मुझे कैपिटल करना है, तो वो एक अपडेट ही हुआ ना गाइस। देखो एक तो बहुत ज़्यादा सिंपल है, मैं यहाँ से डायरेक्टली अपडेट कर सकता था, लेकिन वो कोई फायदा नहीं है, हमें प्रॉपर एक्सप्रेस विथ Mongoose के साथ इसको करना है, ठीक है। सो गाइस अब इसको मैं कैसे कर सकता हूँ, देखिए मैं आपको दो तरीके बताऊंगा, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए ये जो ये बेसिकली हमारे रीड करने के लिए काम आ रहा था एंड बेसिकली इसमें मैंने आपको async await and then try and then catch block के बारे में आपको बताया एंड आप कैसे फैट एरो फंक्शन यूज कर सकते हो वो भी मैंने आपको बताया था ऑलरेडी। ये सबके ऊपर वीडियो है, जरूर चेकआउट कीजिए। तो देखिए गाइस it's super easy. अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं सिंपली एक फंक्शन कॉल कर रहा हूँ जिसका नाम होगा update the document and update the मैंने जरूर बोला गाइस, उससे हमें लेना देना नहीं है, वो खाली ऐसे बताने के लिए था। So we have update documents, this is it, ठीक है। मैं क्या करूंगा गाइस, मुझे ये जो JavaScript है मुझे इसको अपडेट करना है, इस डॉक्यूमेंट को, ठीक है। एंड हर डॉक्यूमेंट में एक चीज यूनिक होता है, that is उनका आईडी। तो मुझे उस आईडी को ग्रैब करना है। मैंने की कॉपी, यहाँ पे मैं चलता हूँ एंड then इस तरीके से मैं पेस्ट कर देता हूँ, this is it. अब एटलीस्ट मेरे पास एक आईडी आ चुका है जिसके जो नेम करके जो फील्ड है उसको मुझे अपडेट करना है। आप समझ लीजिएगा इसे अगर हम रियल वर्ल्ड में वर्क करेंगे तो आप समझ लेना गाइस हमें एपीआई के थ्रू हम उसको गेट कर रहे हैं, ठीक है। अब इतना मेरा काम हो चुका है। देखो अब मैं क्या करता हूँ, सिंपल यहाँ पे मैं चलता हूँ, मैंने इस फंक्शन को क्या किया है, मैंने कॉल किया है। Now I need to define and मैं बहुत इजीली कर सकता हूँ and that is const and fat arrow function use कर रहा हूँ। फिलहाल जूम कर देता हूँ आप लोगों के लिए, ठीक है। एंड एक काम कर देता हूँ, अपडेट द डॉक्यूमेंट्स, ठीक है, Update the document इस तरीके से मैं लिख देता हूँ यहाँ पे ताकि आप लोगों को पता चले। चलो ठीक है, कॉन्स्ट एंड then ये सेम इस फंक्शन को मुझे अब यहाँ पे कॉल करना पड़ेगा। So update document equal to ये आपका फैट एरो फंक्शन का सिंटैक्स हो गया simple. Now we are using async await, क्योंकि अभी मैं जो अपडेट के लिए जो क्वेरी लिखने जा रहा हूँ गाइस वो हमें प्रॉमिस रिटर्न करता है एंड प्रॉमिस से बेटर रहता है async, so will go with async await simple. अरे आया नहीं वो, चलो ठीक है, इस तरीके से एसिंक, ऑलराइट परफेक्ट। Now मुझे क्या करना, अपडेट क्वेरी लिखना है and it's super easy guys. देखिए हमारे पास ऑलरेडी हमारा मेन कलेक्शन का नाम हमने सेट कर रखा है, that is यहाँ पे आप देख सकते हो ये हमारा मॉडल, आपको याद है ना हमने मॉडल क्रिएट किया था with the help of schema, ठीक है। सो ये मेरा प्लेलिस्ट है, इसको मैंने की कॉपी, बेसिकली मेरा कलेक्शन ही यही है फिलहाल के लिए। अभी यहाँ पे मैं चलता हूँ प्लेलिस्ट डॉट, देखो गाइस बहुत सारे तरीके हैं, मैं अगर आपको दिखाऊं तो तरीके तो बहुत है अपडेट करने के। अगर मैं आपको दिखाऊं यहाँ पे तो आप देख सकते हो गाइस अपडेट अपडेट मतलब भरे पड़े अपडेट करने के लिए, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम देखते हैं सिर्फ और सिर्फ अपडेट, ठीक है, एंड हालांकि अपडेट सिर्फ गाइस अब वो हो चुका है, डेप्रिकेटेड हो चुका है, so we will either use update one या अपडेट मैनी, ठीक है। ये हमने ऑलरेडी हमारे इस आप देख सकते हो जब हम प्योर मोंगो डीबी कर रहे थे तब मैंने आपको you know update के बारे में सब कुछ बताया था बहुत अच्छे से, इस वीडियो को भी जरूर चेकआउट कीजिएगा। So will use the update one, ठीक है। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ इस तरीके से update and then O capital, basically camel case convention हो रहा है, this is it. And we all know कि कैसे हमें प्रॉमिस रिटर्न कर रहा होता है, so we will wait the data, इस तरीके से we will use await. Then हम बेसिकली वो जो फ्यूचर डेटा हमें जो मिलने वाला है उसको वेट करेंगे एंड the moment हमें वो डेटा मिल जाता है हम उसको स्टोर करके रख देंगे रिजल्ट वाले वेरिएबल में, इस तरीके से सिंपल, कंट्रोल एस सेव, ठीक है। इतना मेरा काम हो गया। अभी हमें क्या करना है, जब हम ये अपडेट वाला यूज करते हैं ना गाइस, बेसिकली इसका देखो क्या, we need to pass a filter and then हमें किसको अपडेट करना है and then we have this option वाला पार्ट, ठीक है। तो सबसे पहले फिल्टर हमें क्या करना है, फिल्टर तो यही है कि हर एक डॉक्यूमेंट में एक यूनिक आईडी रहता है and that is this underscore ID. तो मेरे पास वो आईडी ऑलरेडी है, मैंने यहाँ पे ग्रैब कर रखा है। तो इसको जो है ये मेरा एक आर्गूमेंट है जो मैं पास कर रहा हूँ, मुझे इसको गेट करना है, ठीक है। तो यहाँ पे गाइस मैं एज अ पैरामीटर उसको एक्सेस कर सकता हूँ अंडरस्कोर आईडी, ठीक है, कंट्रोल एस सेव। अगर आप अंडरस्कोर आईडी नहीं लिखते हो तो यहाँ पे गाइस आपको क्या करना पड़ेगा मालूम है, you know हमें क्वेरी पास करना है तो कर्ली ब्रेसेस तो लिखनी है। सो, मुझे इस तरीके से करना पड़ेगा अंडरस्कोर आईडी, because ये जो अंडरस्कोर आईडी है ये मेरा एक फील्ड का नाम है जो बिलोंग करता है exactly you know underscore ID. So उसकी जो वैल्यू होगी अगर वो मैच कर जाता है मेरे इस वाली वैल्यू से जो कि अभी फिलहाल ये आईडी है, एंड मैं यहाँ पे आईडी पास कर देता हूँ। तो गाइस आप इस तरीके से कर सकते हो, लेकिन अगर आप इसको डायरेक्टली अंडरस्कोर कर देते हो, so now with the help of object destructuring मुझे ये लिखने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी।
मैं सिंपली इस तरीके से अंडरस्कोर आईडी यूज कर सकता हूँ। सो ये हमने ऑलरेडी देख चुका ऑब्जेक्ट डिस्ट्रक्चरिंग बेसिकली ECMAScript 2015 ES6 के अंदर, ठीक है। एल्स नहीं तो आप पता क्या कर सकते थे, नहीं तो इसको अगर आपको पास नहीं करना रहता तो आईडी कॉलन आप डायरेक्टली इस तरीके से पास कर सकते थे एंड डायरेक्टली ये हमें एरर दे रहा है। So we will go with this तरीके से। देखो तो ये टोटली आपके ऊपर है कि आपको इस तरीके से you know अगर ये यूज़ नहीं करना है एज ए आर्गूमेंट, अगर आपको यूज़ नहीं करना है तो ऐसे कर सकते हो। अगर आपको ऐसे भी नहीं करना है, you know अगर आपको ये आर्गूमेंट यूज़ करना है तो आप गाइस क्या कर सकते हो, यहाँ पर अगर सिर्फ आईडी होता तो ये आईडी के बदले आप इस तरीके से पास कर देते एंड यहाँ पे ये कुछ इस तरीके से आपका ये दिख रहा होता, सिंपल, ठीक है। एंड बेटर अगर मैं डायरेक्टली अंडरस्कोर भी यूज़ कर देता हूँ तो ऑब्जेक्ट डिस्ट्रक्शन की मदद से अगर मेरा की एंड देन वैल्यू दोनों की वैल्यू अगर सेम हो तो हम डायरेक्टली एज इट इज इसको लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये मैंने इस तरीके से लिख दी सिंपल। नाउ मेरा फिल्टर वाला पार्ट तो कंप्लीट हो गया, नाउ मुझे अपडेट किसको करना है, ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ, इस तरीके से कर्ली ब्रेसेस देता हूँ। गाइस हमने ऑलरेडी देख चुका है and that is set operator and ऐसे बहुत सारे ऑपरेटर्स है, अगर मैं आपको दिखाऊं सिंपली MongoDB आपको अपडेट एंड देन ऑपरेटर्स लिखना है। द मोमेंट अगर आप ये लिखते हो गाइस आप देखोगे आपको बहुत सारे you know आप देख सकते हो, देखो इंक्रीमेंट कर सकते हो, मिन मैक्स मल रीनेम सेट, हम सेट देखने वाले हैं and it's super duper easy, ठीक है। एंड ये सब वही है गाइस, मिनिमम करना, मैक्सिमम दिखाना, you know increment like Instagram में अगर आप लाइक करते हो तो इंक्रीमेंट हो रहा है ना वो एक से, तो वो कुछ आप यहाँ पे कर सकते हो, करंट डेट, ठीक है। तो बेसिकली हम ये सेट को यूज़ करने वाले जो कि बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, आप देख सकते हो गाइस सेट इस तरीके से यूज़ करना है and then again I think zoom कर देता हूँ, सेट आपको यूज़ करना है एंड देन गाइस आपको इस तरीके से कर्ली ब्रेसेस यूज़ करना है। बेसिकली आप इतना याद रखो, जब भी आप Mongoose में कुछ भी कर रहे हो, क्वेरी जब भी करना हो कर्ली ब्रेसेस के अंदर ही करना है, इतना तो हमें गाइस पता चल ही चुका है। सो डॉलर बेसिकली एक ऑपरेटर को बताने के लिए कि हाँ अब मैं एक ऑपरेटर यूज़ कर रहा हूँ, सिंपली इस तरीके से सेट, मुझे क्या अपडेट करना है, मुझे नेम को अपडेट करना है जो पहले capital, I mean not capital, जो पहले स्मॉल था अब मुझे कैपिटल JavaScript कर देना है, ठीक है। कंट्रोल एस सेव करता हूँ, दिस इज इट गाइस, इतना ही करना था और कुछ नहीं करना। अभी मैं क्या करता हूँ, ये जो मेरा पार्ट है कहाँ खत्म हो रहा है, ये बेसिकली इस जगह पे खत्म हो रहा है, ठीक है, यहाँ पे। सो गाइस मैं पता क्या कर सकता हूँ, एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ, जब भी आप एसिंक अवेट यूज़ कर रहे हो better go with try and then catch block, ठीक है, ताकि अगर कुछ एरर हो तो हम उसको कैच कर सके। सो कैच यहाँ पे सिंपल एंड बेसिकली यहाँ पे आपको you know error रहता है तो हम उस एरर को गेट कर सकते हैं सिंपली। uh, मैं अगर चलता हूँ इस तरीके से, एक सेकेंड, अगर लॉग है यहाँ पे सो मैं इस एरर को पास कर देता हूँ, दिस इज इट. एंड ये वाला जो मेरा पार्ट है इसको मैं हटाता हूँ, ट्राई के अंदर इस तरीके से मैं रख देता हूँ, सिंपल, दिस इज इट. मैंने थोड़ा जूम करके रखा इसको ताकि आप लोगों को एकदम क्लियर दिखाई दे। I hope now this is perfect, ठीक है। अभी ये जो पार्ट मेरा खत्म होता है ठीक इसी पे ही मैं चलता हूँ। यहाँ पे गाइस मैं कंसोल डॉट लॉग करके ये जो मेरा रिजल्ट है उसको मैं दिखाता हूँ। बेसिकली जब हम इस तरीके से ये यूज़ करते हैं ना अपडेट वन, तो गाइस ये आपको खाली रिजल्ट बताता है कि कितने डॉक्यूमेंट्स मैच हुए एंड हमने कितनों को अपडेट किया। आपको किस डॉक्यूमेंट्स को अपडेट किया उस, उसका पूरा डेटा नहीं दिखता, खाली कितने डॉक्यूमेंट्स मॉडिफाइड हुए बस वो बताता है।
ठीक है। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ। अब देखो गाइस यहाँ इसको control C C L S clean कर दी मैंने। देखो इस सुपर डुपर इजी मुझे simply a node node source forward slash app dot JS, क्योंकि मैं उसी पे वर्क कर रहा हूँ। एंड बूम गाइस, देखो आप बहुत क्लियरली देख सकते हो, ये आपको दिखा रहा है that is and you know and then modified value basically, and then modified value कितनी, कितनों को इसने मॉडिफाइड किया, सिर्फ एक को, एंड ओके it means ये सक्सेसफुल हो चुका है। एंड मॉडिफाइड में एक दिखाने का मतलब ये है क्योंकि हम अपडेट कर भी सिर्फ एक ही को रहे ना, क्योंकि हमने तो एक यूनिक आईडी पास की हुई है। अब अगर मैं आपको यहाँ पे लेके चलो अपने कंपास पे, एंड जहाँ आप पहले देख सकते हो स्मॉल था ये, वहीं अगर आप मैं रिफ्रेश कर देता हूँ बूम गाइस, अब आप देख सकते हो ये कैपिटल में कन्वर्ट हो चुका है, ठीक है। Now let's say guys कि अब मुझे क्या चाहिए कि जो ये मेरा एक कंप्लीट डॉक्यूमेंट है, अगर इसको मैं अपडेट करता हूँ तो इंस्टेड ऑफ ये जो मुझे सिर्फ और सिर्फ बता रहा है हाँ भाई एक डॉक्यूमेंट को मैंने अपडेट कर दी है, बेसिकली एक फील्ड मैच हुआ तो उसको मैंने अपडेट कर दी, मुझे ये नहीं चाहिए, मुझे कंप्लीट मैंने किस डॉक्यूमेंट को अपडेट किया विद द लेटेस्ट वैल्यू जिसको मैंने अपडेट किया वो मुझे चाहिए। वो मैं कैसे कर सकता हूँ देखो गाइस, एंड आप में से you know बहुत सारे देखोगे ट्यूटोरियल्स या कहीं पे भी मोस्टली देखो गाइस, मैं एक बात बताना चाहूँगा कि अगर आप देखते हो एंड अगर आप अभी भी यूज़ करो that is find by ID and and मतलब एंड तो लिखना ही है एंड then update इस तरीके से, ठीक है। इसमें क्या होता है कि हम क्या कर रहे हैं, हम पहले एक आईडी को फाइंड करेंगे एंड then उसको अपडेट कर देंगे। It's super duper मतलब मतलब एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड सिंपल है कि नहीं। मतलब हम क्या करेंगे, आईडी के थ्रू फाइंड करेंगे एंड उसको अपडेट कर देंगे, find by ID and update, simple. Control S save कर देता हूँ और कुछ नहीं करना, मैंने खाली अपडेट वन के बदले find by ID and update लिख दिया और कुछ नहीं किया। एंड वो अपडेट वन के बदले आप अपडेट मैनी भी लिख सकते थे, जहाँ पे आप बहुत सारे को एक साथ अपडेट कर सकते थे, ठीक है। लेकिन मेरा दिखाने का मेन you know मकसद ये है कि अगर मैं इस तरीके से लिखता हूँ तो मैं क्लीन कर देता हूँ एंड now JavaScript के बदले मैं यहाँ पे लिख देता हूँ जावास्क्रिप्ट थापा, ताकि पता चले कि अपडेट हुआ या नहीं, ठीक है। कंट्रोल एस सेव अगर मैं करता हूँ, ठीक है, सी एल एस क्लीन कर देता हूँ, यहाँ पे चल के अगर मैं रन करता हूँ, सो गाइस अब आप देखोगे ये ही मैं आपको दिखाना चाहता था कि पहले अगर आप ये करते थे तो it's totally fine, but now guys एक डेप्रिकेशन वार्निंग हमें आने लग चुका है, बेसिकली 2019 से स्टार्ट हो चुका था। एक डेप्रिकेशन वार्निंग आता है जहां पे बोलते कि भाई अगर आप फाइंड वन एंड अपडेट और साथ ही साथ find one and delete use करते हो without use find and modify option set to false are deprecated, ठीक है। तो हमें क्या करना है गाइस, इसको सिंपली कॉपी करना है, ठीक है। एंड आपको याद है ये यही सेम चीज़ हमारे साथ हुआ था जब हमने I think एक क्रिएशन वाला यूज़ किया था। सो ऑल राइट गाइस, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए जब मैं कनेक्शन सेट करने जा रहा था मैंने आपको बताया था गाइस, पहले अगर हम सिर्फ एक चीज़ लिखते थे that is Use new URL parser set to true, तो वर्क हो जाता था गाइस। अभी मुझे क्या करना पड़ा, मुझे एक और नया ऐड करना पड़ा। एंड जब मैं आपको रिमोट डेटाबेस के साथ, मतलब क्लाउड में अगर हमारा MongoDB का डेटा है उसके साथ अगर हमें कनेक्ट करना रहा, तब गाइस दो और एक्स्ट्रा ऐसे हमें you know की वैल्यू पेयर ऐड करने पड़ेंगे वहाँ पे। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे सिंपली क्या करना गाइस, आप जाइए यहाँ पे, ठीक है, इसी पार्ट पे आइए, यहाँ पे एक कॉमा दे दीजिए। एंड गाइस आपको याद है मैंने आपको बताया था यहाँ पे कि we have एक ऑप्शंस भी होता है। चलो कोई बात नहीं गाइस, आपको लेकिन याद होगा, हाँ ये देखिए यहाँ पे एक तीसरा एक ऑप्शन भी आ गया। हमने फिल्टर देखा, हमने अपडेट देखा, now we have this option. तो ये ऑप्शन यही है कि गाइस आप यहाँ पे बहुत कुछ कर सकते हो। तो मैंने की पास कर दी एंड उसकी वैल्यू मुझे पास करनी पड़ेगी फॉल्स, क्योंकि ये यही बोल रहा है ना यहाँ पे, ये बोल रहा है without the use find and modify option set to false are deprecated. मतलब मुझे इसको सेट टू फॉल्स करना पड़ेगा ताकि वो डेप्रिकेटेड हमें ये वार्निंग ना दिखाए, सिंपल, ठीक है। तो मैंने सिंपली एज ए ऑप्शन इस तरीके से उसको पास कर दी। कंट्रोल एस सेव करता हूँ, यहाँ पे मैं चलता हूँ, इसको मैं अगेन क्लोज कर देता हूँ, सी एल एस कर देता हूँ, रन करता हूँ एंड this is it. मुझे मेरा परफेक्ट डेटा यहाँ पे मिल चुका है, ठीक है। एंड गाइस मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, जावास्क्रिप्ट थापा मुझे इसलिए मिल रहा है क्योंकि ये मेरा ओल्ड डेटा है, ये मेरा अपडेटेड डेटा नहीं है। अब मैं आपको बताता हूँ मैं क्या बोल रहा हूँ। थापा अगर मैं यहाँ पे कर देता हूँ टेक्निकल, ठीक है, ये छोटी छोटी चीज़ें क्योंकि इंटरव्यू में पूछ सकते हैं ये कि अगर आप find by ID and update use करते हो एंड जब आप उसके रिजल्ट को कंसोल या आउटपुट में शो करवाना चाहते हो तो आपको कौन सा डेटा मिल रहा होता है, आपने जो करंटली अपडेट किया वो अपडेटेड डेटा मिलता है, या जो ऑलरेडी आपके डेटाबेस पे प्रेजेंट था एज अ प्रीवियस जिसको आपने अपडेट नहीं किया वो आपको डेटा मिल रहा होता है, ठीक है। पहले तो इसको मैं रिफ्रेश करके दिखा देता हूँ कि अभी मेरे करंट डॉक्यूमेंट में सिर्फ और सिर्फ जावास्क्रिप्ट थापा लिखा हुआ है एंड मैंने अभी क्या यहाँ पे ऐड कर दिया, मैंने टेक्निकल भी ऐड किया, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, एक सेकेंड, यहाँ पे गाइस अब मैं अगर वापस रन करता हूँ तो देखो हमें क्या आउटपुट आ रहा है। एंड बूम गाइस, देखा हमें जावास्क्रिप्ट थापा ही आउटपुट आ रहा है, मुझे ये आउटपुट नहीं आया, जावास्क्रिप्ट Thapa Technical आउटपुट नहीं आया। एंड अगर अब मैं यहाँ पे चलता हूँ, अब अगर इसको मैं रिफ्रेश करता हूँ तो आप देख सकते हो कि गाइस हमारे I mean जो हमारा जो मेन डेटाबेस है वहाँ पे तो परफेक्टली अपडेट हो चुका है जावास्क्रिप्ट Thapa Technical, लेकिन जो मेरा आउटपुट आ रहा है वो अभी भी वही प्रीवियस वाला जो डॉक्यूमेंट का जो रिकॉर्ड था वही मुझे यहाँ पे मिल रहा है। तो अगर आप चाहते हो कि अगर आपको जो आपने रिसेंटली अपडेट की अगर आप उसी के साथ यहाँ पे एज अ आउटपुट शो करवाना चाहते हो, सो गाइस उसके लिए भी यहाँ पे एक और प्रॉपर्टी है, that is you need to write new, एक सेकेंड आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा न्यू एंड इसकी वैल्यू आपको कर देनी पड़ेगी ट्रू एंड यहाँ पे कॉमा देना ताकि आप एक सेकेंड ट्योर क्या होता है भाई, ट्रू ना <laughs> ठीक है। तो इस तरीके से आपको लिख देना है कंट्रोल एस सेव, ठीक है, परफेक्ट। एंड ये मैंने गाइस अपने आप से नहीं लिखा है, ये बेसिकली आपको यहाँ पे मिल जाना चाहिए। Mongoose पे अगर मैं चलता हूँ, सो गाइस मैं इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है। एक सेकंड में अगर क्वेरी पे चलता हूँ, ठीक है, आप देख सकते हो find one and update basically कहाँ गया यहाँ पे। एंड अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, इसके बहुत सारे ऑप्शन है, like here we have this option वाले ऑप्शन पार्ट।
आ, अगर मैं आपको ये देखिएगा इस न्यू की वैल्यू है, if true return the modified document rather than the original. देखा मॉडिफाइड डॉक्यूमेंट दिखाएगा रेदर देन ओरिजिनल, तो हमें पहले ओरिजिनल ही दिख रही थी, है कि नहीं। तो आप देख सकते हो गाइस बहुत कुछ है यहाँ पे पड़े हुए, ठीक है, इतना हो गया। तो अब अगर मैं ये न्यू इस तरीके से ऐड कर देता हूँ ना, एंड इसको मैं यहाँ से हटाता हूँ, मैं वापस यहाँ पे चलता हूँ, इसको क्लीन कर देता हूँ एंड देन रन करता हूँ, तो बूम गाइस अब आप देखोगे JavaScript Thapa Technical, एंड यहाँ पे मैं वापस सब हटा के, मुझे वो सब नहीं चाहिए, सिर्फ मुझे जे कैपिटल चाहिए था, मैं वापस वही कर देता हूँ, कंट्रोल सी कर देता हूँ, क्लीन कर देता हूँ एंड बूम गाइस अब मुझे सिर्फ और सिर्फ जावास्क्रिप्ट मिल रहा है। सो था ना ये ऑसम गाइस। सो गाइस आज इस वीडियो के लिए इतना ही एंड I really hope आपको वीडियो बहुत पसंद आएगा, जहां हमने बहुत कुछ समझा, बहुत कुछ नया देखा एंड ये भी देखा कि जहां पहले सिंपली ये चल जाता था बट नाउ हमें एक और वैल्यू यहाँ पे यूज करना पड़ रहा है। So this is it guys, आज इस वीडियो के लिए इतना ही एंड I really hope guys आपको वीडियो बहुत पसंद आएगा। एंड बताना चाहूंगा गाइस मैं डेली ऐसे ऑसम वीडियोस अपलोड करता रहता हूँ। सो गाइस अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी यूजफुल लगा प्लीज इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो गाइस, फ्यूचर ही मर्न स्टैक के ऊपर है। एंड गाइस इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों को सारे सोशल नेटवर्किंग साइट्स, आपके व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, Instagram, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपका व्हाट्सएप ग्रुप है, वहाँ पे जरूर शेयर कर दीजिएगा। एंड बताना चाहूँगा गाइस अब हमारा नेक्स्ट टारगेट 3 लाख सब्सक्राइबर है एंड वो मैं आपके बिना बिल्कुल भी नहीं कर सकता। सो गाइस अभी तक अगर आपने मेरे चैनल Thapa Technical को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। राइट साइड में एक रेड कलर का बेल आइकन, एक घंटी दिखाई देगा, हिट कीजिए, क्लिक कीजिए ताकि आप डेली ऐसे ऑसम वीडियोस को मिस ना करें। एंड कुछ भी डाउट हो तो बेफिक्र होकर नीचे कमेंट कीजिएगा, मैं आपकी जरूर हेल्प करूंगा। So till then guys, thank you so much, take care.
一江水弯弯。